वेल कलका जज़्जमेंट का दिन आसान विल्कुल भी नी था मुनवर के लिए और मुनवर के चाहने वाले मुनवर के फैंस के लिए जहाँ पर मुनवर के कई सारे बाते सामने आती है ना सिर्फ की वो अब एक सिंगल पर्सन है बलकि ये भी कि किस तरीके से वो एक शादिशुदा इंसान हुआ करते थे उसके बाद वो इनकी बीवी से सेपरेट हो गए तीन साल का बच्चा है उन्हें और फिलहाल कोट कचेरी के उनके केस चालू है और कई सारे चीजे जो है मुनबवर ने अपने लाइफ में जेली है उनका खुद का एक गाना है जिसको लेकर उसके कुछ लाइन्स है जो उनके मुनबवर की जो टीम है सोशल मीडिया है उन्होंने उनके इंस्टेग्राम पे एक पोस्ट शेर किया हुआ है अखिरे पोस्ट क्या है चलिए आपको बताते है इस वीडियो में विदांगी करने का आपका स्वागत करती हूँ फीफा फूस के इस यूट्यूब चानल पर अगर मुनबवर को देखे तो ये उनके मारे लाइफ से लेटेड तो उन्होंने जेला है प्लस उनके पारिंस की फान्स को हसाना उनको रोने नहीं देना और उन्हें 24x7 एंटेटेन करना अगर शायद मुनबवर के ये hidden such जो है सामने नहीं आता तो शायद मुनबवर के बारे में किसी को ये side पता ही नहीं चलती बट अब जो कि सब को मुनबवर के पीछे की ये जो एक soft side है जो पता चली है उसके बाद definitely जो चार पंक्तिया चार लाइन जो मुनबवर के टीम ने पोस्ट किये उनके Instagram पे वो बिल्कुल सही भी है और सूट भी करती है बादशाओ को सिखाया है कलंदर होना तू आसान समझता है क्या मुनबवर होना दिन बर हस्ती शकल लेके चलना रोते सजदों म और गीले तक्यों पे सोना इस तरह का जो एक चीजे जो मुनबवर ने अपने लाइफ में जहली हुए अब उनकी जो जनता है मुनबवर के जनता मुनबवर के फान्स सारी चीज़ा समझ रहे है देख रहे है अंडिस्टांड कर रहे है So it's a very very huge deal So I'm sure कि मुनबवर का ये जो सच सामने आया है कही न कही आप और मुनबवर को support करेंगे और उसको जाधा प्यार देंगे Because आप मुनबवर as a comedian, as an artist, as someone जो एक बहुती उन्धा प्लेयर है एक बहुती badass player है दलो का पे जानते है लेकिन उनकी जो emotional side है ये कल के episode में पता चली तो इसके बारे में आपको क्या है कहना let me know in the comment section below and what's your take on Munavvar and his further game in lock up, ये लिखना में भूली I'll see you guys soon, तब तक के लिए, take care